नमस्कार दोस्तों, मैं ऐसे 5 घरेलू नुस्खे बताऊंगी कपड़ों को सही रखने के। बारिश का मौसम गया, अभी मेरे अलमारी में से सारे कपड़े बाहर निकल आए, क्योंकि मैं हर साल इनको एकदम तेज धूप दिखाती हूँ इसी समय। अब मैं सारे कपड़ों को छत पे ले आई हूँ, कुछ नीचे फैला के रखूँगी और कुछ रस्सी में टांग दूँगी। जो भी पार्टी वेयर है उनको रस्सी में टांग दूँगी, बाकियों को मैं ऐसे नीचे फैला दूँगी, ताकि इससे वो बारिश के जो सीलन होते हैं और बदबू आती है और कीड़े लगने के चांसेस होते हैं ना, वो सारे ख़त्म हो जाएंगे और मेरी साड़ियाँ फिर से नई जैसी हो जाएंगी। तो मैंने सारे साड़ियों को, कपड़ों को सब अच्छी तरह से उलट पुलट के धूप दिखा दिया है। अब उसमें से कोई बदबू भी नहीं आएगी। चलिए अब इसे अच्छी तरह से अरेंज कर लेते हैं अलमारियों में। मैंने कुछ लंबे से ही रख दिए, कुछ आधे करके डाल दिए ताकि नीचे अच्छी तरह से बाकी सामान आ जाए। अब इनमें नेप्थोलिन डाल दूंगी, पर ऐसे नहीं डालना है, ये ख़राब करते हैं साड़ियों को, क्योंकि इनमें पेट्रोल रहता है, कोल रहता है, तो ये साड़ियों को, कपड़ों को ख़राब कर देंगे। इसके लिए मैंने बच्ची की कुर्ती ली है पुरानी सी, देखिए मैंने कैसे फाड़ दिया। लो, जितने सारे नेप्थलीन डालने हैं उतने सारे कपड़ों के टुकड़े कर लेंगे। और कपड़े कॉटन के हो तो सबसे बेहतर है। आपके पास माँ की साड़ियाँ होंगी या फिर कुर्ता होगा, कुछ भी होगा, उसको काट के पुराना ऐसे टुकड़े कर लेंगे। मैंने बहुत सारे टुकड़े कर लिए थे और साथ में उसी का रस्सी भी बना ली थी मैं। अब देखिए एक एक करके नेप्थलीन डालूंगी और उसको फोल्ड करके या तो उसी से उसको बांध दूंगी, या फिर देखिए मैंने वो जो रस्सी काट के रखा था ये ऐसे करके डाल के ये फोल्ड कर लिया। अब उसी रस्सी से उसको बांध दूंगी। कुछ भी कर सकते हैं, वो जितना भी आप टुकड़े हैं उससे भी बांध सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैंने ऐसे ही दिखा दिया आप लोगों को। बस अब एक एक करके अलमारियों के कोने कोने में उसको मैं डालती रहूँगी। इससे क्या अच्छी सी खुशबू भी आएगी और आपके कपड़े सही रहेंगे, कीड़े नहीं लगेंगे।
देखिए मैंने कपड़ों के अंदर भी डाल दिया, कपड़े कुछ ख़राब नहीं होने वाले। और मैंने डेली उसके बास्केट में भी डाल दिया। अब देखिए मैं दो चार कपड़े साड़ियों को मैं ले आई हूँ आपको बताने के लिए। ये मेरे यूज़ किए हुए साड़ियाँ हैं, इसको मैं फिर से फोल्ड करके रखना है। तो मैंने ये पुराना पेपर, न्यूज़पेपर है, उसको मैं डाल दूँगी बीच में और फिर फोल्ड कर दूँगी, जिससे मेरे कपड़े कटेंगे भी नहीं बीच बीच से। कई सारे होते हैं कि फोल्ड फोल्ड से कट जाते हैं, इसमें नहीं कटेंगे और रीयूज़ के लिए भी बढ़िया है। आप इस तरह से फोल्ड करके अरेंज कर सकते हैं, अलमारी में रख सकते हैं। ये मेरा कांजीवरम का साड़ी है, इसे भी मैं रीयूज़ करूँगी। उससे पहले मैं इसके अंदर ये न्यूज़पेपर डाल दे रही हूँ, इसको फिर से मैं यूज़ करूँगी। और मैं 3-4 बार करके यूज़ करती हूँ, उसके बाद ही मैं ड्राई वॉश करने देती हूँ, क्योंकि ज़्यादा ड्राई वॉश नहीं करना है, वो भी पेट्रोल का ही काम है, जिससे कि साड़ियाँ ख़राब हो जाएंगी, बीच बीच से कट जाएंगी, इसलिए ज़्यादा ड्राई वॉश करना ही नहीं है। ये छोटी मोटी घरेलू नुस्खे मैंने अपने माँ से सीखा है, आप लोग भी जानते ही होंगे दोस्तों, फिर भी मैं एक बार फिर से बता दिया। ये हो गया। अब देखिए ये कुछ मेरे कॉटन की साड़ियाँ भी हैं, उसमें से एक मैं ऐसे आपको बता दूंगी। ये तात की साड़ी है मेरी। इसको तो यूज़ करना और इसको कैरी करना बहुत ही इजी है, बहुत ही आसानी से होता है। और इसको ड्राई वॉश नहीं, लॉन्ड्री वॉश करना होता है अच्छी तरह से। और घर में किए तो एकदम हल्के हाथों से इसको धोइए, इसमें स्टार्च लगाइए और इसको आयरन कर लीजिए, फिर से ये नए के नए हो जाएंगे। पर स्टार्च देना बहुत ही ज़रूरी है। स्टार्च देने से वो एकदम कड़क रहेंगी और इसको बाहर पहनने लायक रहते हैं। अगर स्टार्च नहीं देंगे वो नरम हो जाते हैं और वो पहनने लायक नहीं रहते हैं। आप इस तरह से अरेंज करके रख सकते हैं। आप कई बार इसको पहनिए, 3-4 बार। ये मेरी बिटिया की चनिया चोली है जो हेवी वर्क किया हुआ है इसमें। तो कई लोग इसके लिए बैग, कवर कुछ ना कुछ खरीदते रहते हैं। मैंने ऐसा नहीं किया है, बस मैं सिंपल सा घर में रखा हुआ एक प्लास्टिक बैग था, प्लास्टिक था, पॉलीथीन, उसमें मैंने इसको डाल दिया हैंगर सहित और दोनों तरफ स्टेपल कर दिया। ये जस का तस हो गया। कुछ भी बाहर से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, सब घर में ही रहते हैं। ये बहुत ही आसान है और ये एकदम जस का तस रहेगा, नए का नए। तो दोस्तों इस तरह से अलमारी को अरेंज कर लीजिए और कपड़ों को सही कर लीजिए।
ये मेरे घरेलू नुस्खे हैं, आप लोग भी करते होंगे। तो कैसा लगा ज़रूर बताना दोस्तों, कमेंट्स करना, लाइक करना अच्छा लगे तो, और सब्सक्राइब भी कर देना प्लीज़। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं, बाय बाय।